श्री गनेशा या नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा का हमारी दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है क्यूंकि चंद्रमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं जैसे चंद्रमा एक जैसा नहीं होता हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता तो आईए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले हैं जी हां इस दिन चंद्रम आपकी कुंडली में सब्तम भाव में रहेंगे, सब्तम भाव में चंद्रमा के होने से आपका मन शांत रहेगा, प्रसन रहेगा, आप टेंशन फ्री रहोगे, जोश और उत्साह सुबे से ही आपके अंदर देखने वाला होगा, इस दिन खास करके स्त्री और आपके से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी, इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे, आपका लाइप पार्टनर आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा, इस समय में आप अपनी जन्मभूमी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो, इस समय समय में आप कलाकिक छेत्र में अच्छा प्रदर्शन करोगे, जोतिस विद्या अध्धात्म जैसी चीजों में आपकी रुची ज्यादा होगी, इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी और आपकी बुद्धी तीव्रगती से काम करेगी, आप इस दिन कुछ नया सोचोगे, अपने काम को आगे बढ़ाओगे, और इस वज़े से आपकी डेली की इंकम भी बढ़ेगी, अगर परसनल लाइप के बात करते हैं, लव लाइप के बात करते हैं, तो इस समय में लव लाइप और बहतर बनने वाली है, अपने पार्टर के साथ समय बिताना आपक के लिए काफी अच्छा रहेगा, मोज मस्ती भरा, प्रसन नताव आनन से भरा दिन रहेगा, गरानक्षत्र आपको आज पूरा सहयोग करेंगे, तो आपके प्रेम जीवन में आगे बढ़ने के लिए, नए कदम आगे बढ़ाने के लिए, पूरानी तकरार मिटाने के लिए और नए रिष्टे बनाने के लिए हर तरह से ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा, घर परिवार में खुशनमा माहोल रहेगा, मैरिड लाइक भी इस समय में बहतरीन रहेगी, अपने परिवार को खुश करें और आपके अपनों को थोड़ा ज्यादा समय दे, ये वक्त क अगर स्टूडंस की बात करें तो स्टूडंस इस समय में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, आपके लिए समय बहतरीन रहेगा, कॉंसेंट्रेशन अच्छी रहेगी, ये समय जम कर पढ़ाई करने का है, अच्छे समय का पूरा लाब जरूर उठाए, अपने अच्छे स्वास्ते के लिए अच्छा रूटीन बनाए, और उस पर चले ताकि आप हमेशा फिट रहे सके, अपने स्वास्ते के अनुसार अच्छा डायट प्लान बनाए, और उसे अच्छे सी निभाए, योगा करे, प्रानयाम करे, सुबह टहलने जरूर जाए, बीमारी आप से दूर ही रहेगी, इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा, और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है, दोस्तो ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है, लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों आगेज जरूर देखे, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ-साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है, अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है, तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है, परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी ची हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नका कुछ नोग एंट्रीके मेंड डॉर के सामने ही जूतेया चपल डायरेकली, उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सुत्रय रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए, उस थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे, को वो देखने में भी अच्छी लगे, अग हमारे घर के चट के उपर, जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है, उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं, ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है, जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है, आगे जाके हमारे काम में आ सकती है, वो हम घर क के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरह से साप रखें पूर आई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कछरा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सा इडिया होती है उनकी नीची की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे। अंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्य का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चेड़ चेड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदक कुल भी शुब नहीं है जी हां वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है। दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फ जोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटनाए गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तो कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन म में खुशिया ला सकते है तरक्य ला सकते है धन ला सकते है मा लक्ष्मी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को ज़रूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में ज़रूर करे धन्यवाद